Corona संकट के दौरान मास्क के उपयोग आदतन हो जाने से corona समेत अन्य विषाणु जनित बीमारियों से भी बचाव करना संभव हो पा रहा है। मास्क का उपयोग बढ़ जाने से पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष विषाणु जनित बीमारियों की मरीजों की संख्या में कमी पाई गई है। विशेषज्ञों का कहना है कि मास्क का उपयोग और सुरक्षित दूरी का पालन करने पर क्षय रोग के नए मरीजों की संख्या भी कम हो सकती है। मार्च माह से corona का संक्रमण बढ़ते ही मास्क का उपयोग, सुरक्षित दूरी और बार-बार हाथ धोने की अपील की जा रही है। अब यह जीवन शैली का एक आदतन हिस्सा बन गया है। घर के बाहर निकलते समय मास्क का उपयोग करने को प्राथमिकता दी जा रही है। इसका लाभ corona समेत अन्य विषाणु जनित बीमारियों को दूर रखने में हो रहा है। corona के मरीजों की संख्या कम होते ही मास्क का उपयोग कम होता देखा गया। नतीजतन महानगर पालिका और पुलिस ने मास्क का उपयोग नहीं करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मुहिम शुरू की है। इसमें जुर्माने की रकम बढ़ाकर पाँच सौ रुपये कर दी है। इस भय से मास्क का उपयोग पुनः बढ़ गया है। इससे corona समेत अन्य विषाणु जनित बीमारियों से बचाव हो रहा है। डॉक्टरों का कहना है कि इन दिनों धुआं और धूल की वजह से बढ़ने वाले अस्थमा के मरीज भी कम हो गए हैं। श्वसन की बीमारी के मरीज के लिए मास्क का उपयोग करने की अपील पहले से ही की जा रही है, लेकिन अब इसका उपयोग कर रहे लोगों की संख्या बढ़ जाने का लाभ मरीजों को होता हुआ दिख रहा है। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ संजय मेरे, INBCN news, nagpur.